जय हिंद बंदे मातरम साथ क्यों स्वागा थे डेली स्टेडी में आज की वीडियो में बिहार प्रोहबिडेशन कॉंस्टेबल का जो नया वेकेंसी आया है उसके लिए हम पिछले साल का पेपर लेकर आये हैं जिहां 27 फरविडी 2022 को इसी वर्स एक्जाम हुआ था उसको हम आपके सामने आज लेकर आये हैं तो आप लोग देखिए कि बिहार पुड़ेशन कॉंस्टेबल में किस तरीके से पेपर आता है तो चलिए आप हमारे साथ अंतक बने रहिएगा और पूरा पेपर देखिए किस प्रसन पुछा गया था तो देखिए पहला प्रसन पुछा गया था बर्तमान बिहार विधान परिशद के अध्यक्ष कोन है यानि कि जिस समय ये परिक्षा हुआ था उस समय की बात हो रही है बिहार विधान परिशद के अध्यक्ष कोन है आपको भी कुछ समय हम देते हैं जो कि आप अंसर कर सकते हैं तो देखिए बरतमान बिहार विधान परिशत के अध्यक्ष की बात करें एक्जाम के टाइम में तो अवधेस नरायन सिंग थे तो ओप्शन B यहाँ पे सही जवाब है तो देखिए अवधेस नरायन सिंग 23 अगस्ट 2022 तक बिहार की बरतमान बिधान परिशत के अध्यक्ष थे जिसके बाद आपको पता होगा कि अगस्ट महिने में बिहार में एक राजनिती में थोड़ा सा फिर बदल हुआ जो की सरकार चेंज होगिया मतलब सहयोगी दल चेंज होगिया जिसके बाद जो है अब अवधेस नरायन सिंग नहीं है बिहार के बिधान परिशत के अध्यक्ष अब जो है 24 अगस्ट 2022 से बिधान परिशत के बरतमान अध्यक्ष देवेस चंद्र ठाकुर है देवेस चंद्र ठाकुर जो है बिहार में जनता दल युनिटेट के नेता है पहले जो थे ये थे भारतिय जनता पाटी के जो की दल बदल हुआ इधर तो उसके बाद जो है अब कौन हो गए देवेस चंद्र ठाकुर तो इसको आप ध्यान रखिएगा अगला दिखिए जाना जाता है आधुनिक लोकतंत्र को किसके रूप में जाना जाता है ये होगा आपका परतिनिधित्व लोकतंत्र ओप्शन नमबर सी सही जवाब है तो देखिए आधुनिक लोकतंत्र को परतिनिधित्व लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है यह सरकार का एक रूप है जिसमें निर्वार्चित परतिनिधियों द्वारा उन्हें चुने गए लोगों की ओर से सत्ता का प्रयोग किया जाता है परतिनिधित्व लोकतंत्र को अब परतियक्ष लोकतंत्र के रूप में भी जाना जाता है अगला प्राशन देखिए जिस तरह से भारत की खोज किसने की उसी प्रकार से अमेरिका की खोज किसने की तो देखिए अमेरिका की खोज की बात करे तो यह होगा आपका कोलंबस ऑप्सन नंबर B और भारत की खोज के बारे में आप लोग जानते ही हैं वासको डिगामा खोजे थे 1950 के पहले हिंद चीन में कौन से देश सामिल थे प्रस नंबर पांच की बात करते हैं चुम्ब कत्व पर अधारित चिकित्सिय तकनीक इन में से कौन है चुम्ब कत्व पर अधारित चिकित्सिय तकनीक इन में से MRI का नाम आपने सुना होगा यही है आपका चुम्ब कत्व पर अधारित एक टेकनोलोजी से ये संबंदित है MRI MRI का पुरा नाम क्या होता है Magnetic Resonance Imaging इसका अर्थ चुम्बु किये अनुनाद परतिविंबन होता है और इसका उप्योग किसलिए किया जाता है MRI का यह जो है सरीर के विभीन भागों में ट्यूमर, सिस्ट और अन्य विसंगतियों को स्केन करने के लिए किया जाता है अगला देखिए राजनितिक दल कहां में आवस्यक है राजनितिक दल कहां में आवस्यक है यह होगा आपका लोकतंत्र में option number B, राजतंत्र मतलब आप लोग समझते ही है, राजा द्वारा, सासित, देश, लोकतंत्र मतलब जनता द्वारा चुना गिया, तो भारत में लोकतंत्र है, निमलखीत में से कौन सा एक प्राकृतिक पारितंत्र नहीं है, यहाँ पे ध्यान दिखिएगा, नहीं है, प्राकृ यहाँ पे बगीचा की बात करें तो यह जो है, प्राकृतिक पारितंत्र नहीं है, प्राकृतिक पारितंत्र जो है, समूद्र, महासागर, नदी, पहाडियां, पहार, जंगल, नदियां यह सब है, और प्राकृतिक पारितंत्र के अंतरगात आते हैं, यह सब है, वहीं पे बात करें बगीचा की बगीचा जो है ये मानब द्वारा निरमित अस्थान है जहां पर मनुष्य समाजी कुरूप से मिलते जूते हैं और वियायाम विगरा करते हैं ठेक अगला देखिए की सराज की टीम ने 2021-22 में विजय हजारे ट्रोफी का खिताब जीता है विजय हजारे ट्रोफी 2021-22 में कौन जीता है ति यह होगा आपका हिमाचल पर्देश ओप्सन नमबर डी तो देखिए हिमाचल पर्देश ने 2022-22 में विजय हजारे ट्रोफी का खिताब जीता और विजय हजारे ट्रोफी को रंजी वंडे ट्रोफी के नाम से भी जाना जाता ह अगला देखिए पर्तिष्ठित लोकमान इतिलक राष्ट के पुरुसकार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है ये फरवरी मेंने में इक्जाम हुआ था 2022 में 27 तारिक को उसमें ये प्रसंद पुछा गिया है ये होगा आपका S sixt पुना वाला option number B तो देखिए लोकमान इतलक राष्टिय पुरुसकार के बारे में जान ले जिए पुरुसकार की सुरुवाद जो है 1983 में हुई थी और यह परतिवर्स एक अगस्त को लोकमान इतलक के नाम से परसिद बाल गंगा धरतिलक की पुनितिती पर दिया जाता है तो परसिद इस तरीके से अब पुछ सकता है कि लोकमान इतलक राष्टिय पुरुसकार की स्थिती को दिया जाता है एक अगस्त को किनके जन्म दिन पर पुनितिती यहाँ पर हो जाएगा आपका बाल गंगा धरतिलक जी और यह पुरुसकार जो है लोकमानि तिलक राष्टिय प्रुषकार भारत की मिसाइल महिला के रूप में लोकपिरिये वरिष्ट वग्यानिक टेसी थोमस को दिया गिया है क्या नाम है टेसी थोमस 2022 का जो है लोकमानि तिलक राष्टिय प्रुषकार टेसी थोमस को दिया गिया है और 2021 का दिया गिया था Cyrus S. पुनावाला तो इस बार धियान रखेगा T.C. Thomas को Baking soda को और किस नाम से जाना जाता है Baking soda को और किस नाम से जाना जाता है तो यह होगा आपका Bicarbonate option number D तो देखिए इसे आम तोर पर sodium Bicarbonate के रूप में जाना जाता है और इसका उपयोग Baking उतपादो जैसे की केक, कुकीर आदी में किया जाता है विद्यूत बल्ब का तन्तू इनमें से किस का बना होता है filament जो होता है बल्ब का यह किस चीर का बना होता है तो यह टंगश्टन का बना होता है तो उप्सन B यहाँ पे बिल्कुल सही जबाब होगा और टंगश्टन धातो का उपयोग जो है विद्यूत बल्बों के filament बनाने के लिए किया जाता है यह बातें आप दिहान रखिएगा तारापूर किस का केंदर है तारापूर यह जो है आपका महाराष्ट की बात हो रही है महाराष्ट में एक सहर है तारापूर ठीक तो यह तारापूर जो है अन्विक सक्ति का केंदर है यानि कि निकलियर पावर प्लांट जो आप लोग कहते हैं तो देखिए तारापूर परमानु उर्जा का केंदर है और इसकी अस्थपना 1979 इस भी में हुआ है और यह जो है बोईसर महराष्ट के पास इस्थित है और यह भारत का सबसे पुराना परमानु उर्जा सेंतर है तो प्रस्न इस तरह से पूछेगा कि भारत का सबसे पुराना परमानु उर्जा सेंतर कोन है तो धियान रखिएगा त कि तरापूर निकोलेयर पावर प्लान्टte यानि कि तरापूर परवनवानस ऊप्लाइन के अंदर्र और इसकी अशप्ना 1969 में हुआ है लिबाधर जगूरी द्वारा इन में से रचित कोन है इनमें से एक कविता का नाम बताईए जो लीला धर जगुरी द्वारा रचा गिया है तो ये होगा आपका मेरा इस्वर तो option number यहाँ पे C सही जवाब है इनके वाद बात करें अगर पूरा हिंदुस्तान मिलेगा ये किसने रचा है तो ये कविता जो है पूरा हिंदुस्तान मिलेगा के दरनात अगरवाल द्वारा रचीत है बादल राग की बात करें तो ये बादल राग निराला जी की परसिद कविता है और चाया मत शुना इस कविता के रचीता स्री गिरिजा कुमार माथूर जी है भारतिय ससस्त्र बलों के पहले Chief of Defense स्टाप कौन थे इसमें तो आप लोग 99% अंसर कर पाईएगा क्योंकि नाम आपने सुना होगा जनरल विपीन दावद जी जिनका की निधन 15 दिसंबर 2021 को हेलिकॉप्टर के दोरान हो गया था तो ध्यान देखेगा भारतिय ससस्त्र बलों के पहले Chief of Defense स्टाप जो है जनरल विपीन दावद जी थे जनरल विपीन रावद भारतिय राष्टिय ससस्त्र बलों के पहले Chief of Defense थे और उन्हें 30 दिसंबर 2019 को पहले Chief of Defense स्टाप के रुप में निउक्त किया गया था और 15 दिसंबर 2021 को उनकी हेलिकॉप्टर घटना में मिर्तिय हो गई और आगे परने से पहले बता दें कि आप लोग जितने भी बिहार पुड़ेविटेशन कॉंस्टेवल के स्टूडेंट है आप लोग वीडियो को फटा फट लाइक कर लिजेगा यहाँ पर सबसे इंपोर्टेंट नोटिस यह है कि जो लोग बिहार पुड़ेविटेशन कॉंस्टेवल का पूरा पेपर देखना चाहते हैं यानि कि 100 में 100 तो आप बढ़हां से मॉक टेस्ट दे सकते हैं बेव साइट पर जाएए www.dailystudy.co.in यहाँ पर आपको आपके एक्जाम से रिलिटेड आपको यहाँ पर कोसंस यानि की पिछले साल का पेपर मिल जाएगा तो जाएए www.dailystudy.co.in और जो लोग पहले बार जहाँ पर आएए हैं चैनल को तुर्ण सब्सक्राइब करके बेल आइकन को किलिक कर लिजिए उसके बाद और नोटिपिकेशन को किलिक कर लिजिएगा तो देखेए लाल पान बेगम की आपको ध्यान रखना है यहाँ पे पूछा जाता है सूखी नदी का पूल ये कहानी जो है इसके रचियता है राम धारी सिंग दिनकर जिने की भारत का राष्टिय कवी कहा जाता है और ये आपका बिहार से संबन नित है दो बैलों की कथा ये भी पुछा जाता है ये दिखिये दो बैलों की कथा जो है 1931 में मुनसी प्रेम चेंदर द्वारा रचित हिंदी कहानी है और उसने कहा था ये भी एक लिखा गया है कहानी 1915 में चेंदरधर सरमा गुलेरी द्वारा अगला देखिए संयुक्त राष्ट संग का मुख्याले कहा अस्थित है संयुक्त राष्ट संग का मुख्याले की बात करे तो ये होगा आपका नियो यार्क नियो यार्क जो है United State America का एक सहर है यहीं पे है संयुक्त राष्ट संग का मुख्याले अगला देखिए साइन्स क हीमोगलोबिन वरनक किसमें पाया जाता है हीमोगलोबिन वरनक पाया जाता है आरबीसी में ओप्सन नमबर यहां पे सहीजबाब है आरबीसी का पुरा नाम क्या होता है रेड बलड सेल्स ठिक और आरबीसी में हीमोगलोबिन पाया जाता है इसमें हीम, वरनक और गलोबिन प्रोटिन पाया जाता है यह ओक्सिजन के प्रिवहन में सहायक होता है पराग का एक फूल से दूसरे फूल में निलखीत में से किस माध्यम दुआरा अस्थानांतरन हो सकता है तो ये होगा हवा, जल, कीट यानि कि उप्रोक्त सभी option number D, एक विद्यूत जनित्र इनमें से कौन सी उर्जा को कौन सी उर्जा में बदलता है, पराग का आप ध्यान से पढ़िए और विडियो को रोख करके आंसर कीजिए, एक विद्यूत जनित्र जिसे कि हम लोग डाइनमो के नाम से जानते हैं, ये जो है कौन सी उर्जा को कौ जाता है और इसे डाइनमो के रूप में भी जाना जाता है डी आई मेंडिलिप को इनमें से किस चीज के लिए स्रे दिया जाता है मेंडिलिप का नाम सुनते ही आपको क्या आना चाहिए यहाँ पर डी आई मेंडिलिप का स्रे जो है तत्वों की आवर्त सारनी के लिए दिया है तो option number C यहाँ पे सही जबाब होगा 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत में साक्षरता दर लगभग कितना परतिसत है 2011 में दिखिये जनगर्णा हुआ था ये प्रसंद पूछा जा चुका है बिहार प्रोहिविटेशन कॉंस्टेवल 27 फरवरी 2022 को तो 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत में साक्षरता दर जो है 74 परतिसत लगभग है तो option D यहाँ पे सही जबाब है और भारत में साक्षरता दर जो है 74 दसमलब 4 परतिसत है तो यहाँ पे 74 लगभग पूछा गया तो 74 परतिसत किजिए और इसमें प्रसंद आप से इस बार इ भारत में साक्षरतार दार 2011 की जनगन्ना के अनुसार पूरुसों के लिए कितना परतिसत है तो धियान रखेगा 82,10,14 परतिसत यानि कि 74 परतिसत का आप जो है 82 परतिसत पूरुस के लिए इसमें 82 परतिसत पूरुस और 65 परतिसत महला सामील है तो धियान दखिएगा कूल मिलाकर यहां पर 74 परतिसत है अगला दखिए आनुवानसकी के जनक किने कहा जाता है तो यह होगा आपका मेंडल जी जे ओप्सन नमबर बी तो देखिए ग्रेगर मेंडल ने मटर के दाने पर काम किया था और मेंडल जी जी को आनुवानसकी का जन प्राथम विश्वयूद कब सुरू हुआ था प्राथम विश्वयूद की बात करे फास्ट बैटल तो यह 1914 यानि कि 1914 में हुआ था और यह जो है प्राथम विश्वयूद एक वैस्विक संघर्स था जो यूरोप में सुरू हुआ और 28 जुलाइद 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला समूद्र का कुछ भी नहीं होता देखिए यहाँ पर ध्यान रखेगा यह सब वाक्य है समूद्र का कुछ भी नहीं होता मानों अपनी अबूज भासा में कहता रहता है यह पद परतीक किसका है तो यहाँ पर सही जबाब होगा ओपसर नमबर 20 समाज का अगला देखिए खाद सुरक्षा से क्या तात पर यह है यानि कि खाद सुरक्षा का क्या मतलब है तो यह होगा खाद सुरक्षा का मतलब खाद दी उपलवद कराना भोजन तक पहुँच करना भोजन की वहनियाता क यानि कि उपरोग सभी औपसर नमबर D निमलखित में से कौन जुलाई 2021 में अंतरिक्ष में यातरा करने वाली द्वीतिय भारतिय मूल की महला बनी देखिए इससे पहले आपको कलपना चावला जी का नाम याद होगा ये अंतरिक्ष में यातरा करने वाली भारत की पहली महला थी उसके बाद जो है 2021 में दूसरी महला गई वो भी भारत की उनका क्या नाम है ये 2021 की जुलाई महने में गई थी इनका नाम है सिरीसा बदला ऑफसर नमबर C और कलपना चावला जी पहले गए थे भारतिय मूलकी थी अंतरिक में जाने वाली भारतिय मूलकी महला हुई देखे कलपना चावला की जन्म जो है 17 मार्च 1962 को हुआ था और एक फरवड़ी 2003 को इन की यहीं पर हाथसे में मौत हुई था राष्टिय मानवा धिकार आयोक की अस्थापना कब हुई थी तो अप्सन डी यहां पे सहजवाब है और तारिक भी आपसे पुछा जा सकता है राष्टिय मानवा धिकार आयोक का गठन जो है 12 अक्टूबर 1994 को हुई थी अगला देखिए भारत में प्रथम पर्मानु सयंत्र कहां अस्थापित किया गया था यानि कि भारत का पहला निकुलियर पावर प्लांट यह कहां पे अस्थापित हुआ था तो मैंने आपको इसी वीडियो में पीछे बताया है तारापूर तारापूर है कहां महराष्ट म बैला डिला स्रेनी की जिले में स्थित है बैला डिला जो है ये एक पहार का स्रेनी है ठीक ये जो है चातिसगड में है चातिसगड में कहां बस्तर जिला का नाम आपने सुना होगा यहीं पे है तो देखिए बैला डिला स्रेनी दंतेवारा या फिर दक्षिन बस्तर जिले म और ये बस्तर में है, कहां है बस्तर? छतिसगड में, सरहुल पर्व कौन मनाते हैं? सरहुल पर्व की बात करें तो ये मुन्डा जनजाती मनाते हैं, तो ओप्शन नमड़ B यहां पर सहे जवाब है, तो तो दिए सरहुल तहवार जनजाती में मुख्य रुप से आदिवासी समुदायों द्वारा मनाया जाता है, और यह जनजाती मनाया जाता है, और सरहुल का अर्थ क्या है बिरिक्षों की पूजा करना अमन अमन फस किस से संबंधित है यानि कि अमन फसल यहाँ पे लिखा जाना चाहिए अमन जो है किस फसल से संबंधित है कौन सी फसल से यह अमन सब्द संबंधित है यह होगा धान से तो अप्शन डी राइट अंसर अगला दिखिएगा स्वय साहता समू में रीन संबंधि अधिकांस निर्ने किस के द्वारा लिये जाते हैं स्वय सहता समू का नाम आप लोगों ने सुना होगा यह रीन देने वाली एक ग्रूप कह सकते हैं यह इसका निर्ने किस के द्वारा लिया जाता है तो यहाँ पे सही जवाब होगा सदस्यों के द्वारा ही तो आपशन भी बिल्कुल सही जवाब होगा अगला देखिए इनमें से कौन सी बिकल्प में सही बिलोम युगम है यानि कि उसका उल्टा सब्द किसके साथ यहां पे है सही तो यहां पे देखिए सही बिकल्प की बात करे उल्टा यानि कि बिलोम सब्द तो यह होगा गौरव का लगव ये बिल्कुल सही है बांकी के अनादर की बिलोम सब्द की बात करे तो ये होगा आदर अनुठा की बात करे तो अनुठा का बिलोम सब्द होगा समान और गौराव का लाघव तो यह यहाँ पे सही जवाब है पांकी के दोनों गलत है तो option C सही जवाब होगा गौरव का बिलोम सब्द लागाव अगला देखिए पिर्थवी की कुल सत है जो पानी से घुरा हुआ है वो कितना परतिसत है यानि कि पूरे पिर्थवी पर कितना परतिसत पानी है तो यह होगा आपका 75 परसेंट यानि कि 75 परतिसत चार भाग में तीन भाग जो है पानी ही है उसके बाद एक भाग में हम लोग का जंगल वेगरा और हम लोग रहते हैं तो 75 परतिसत पानी है और 75 परतिसत में भी मीठा पानी की मातरा आप से पुछा जा सकता है तो दियान रखिएगा 2.5 परतिसत और खारा पानी ये 97.4 परतिसत यानि कि सारे 97 परतिसत कह सकते हैं खारा पानी मतलब महासागर और समीद्र एक कहानी यह भी यह किसके द्वारा रचा गिया है एक कहानी यह भी यह रचा गिया है मन्नू भन्डारी द्वारा तो option C यहां पे सही जबाब है अगला देखिये कौन भातिक पुझी का उधारन नहीं है भातिक पुझी मतलब physical investment तु यह होगा आपका नहीं की बात हुई है तो सिक्षा अब प्रस्चन जो है यह Physical Investment नहीं है यानि कि भौतिक पुण्जी नहीं है बाकि की बात करे यंत्र वर मसीन है तो यह आप लोग छोई सकते हैं देख सकتे हैं तो यह होगा आपका भौतिक पुण्जी भवन में आपको मसीन वेगरा लगेगा तो ये होगे आपका फिजिकल इन्वेस्टमेंट कच्चा माल ये भी होगे लेकिन सिक्षा और प्रसिक्षन जो है मानब पुंजी है ये जो है दिमाग से ही चल सकता है तो इसको आप ध्यान दखिएगा भवतिक पुंजी के उधारन हो गए मसीने भवन और कच्चा माल मानब पुंजी के उधारन हो गए सिक्षा और प्रसिक्षन किरिया बल एवं परति किरिया बल हमेशा किधर लगते है किरिया बल एवं परति किरिया बल किस दिसा में हमेशा लगते है तो यह होगा आपका विभिन बस्तुओं पर और विप्रित दिशाओं में तो option D यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब होगा अगला दिखे निवनिवे से किस छेत्र में मौसमी बिरुजगारी की समस्या होती है मौसमी बिरुजगारी से आप लोग समझ सकते है मौसम के साथ-साथ बिरुजगारी आना तो यह क्रीसी में ही देखने को मिल सकता है तो option D यहाँ पे सही जवाब होगा क्रीसी के छेत्र में मौसमी बिरुजगारी की समस्या होती है क्रीसी छेत्र मौसमी बिरुजगारी की समस्या का सामना करता है और मौसमी बिरुजगाडी वह बिरुजगाडी होता है जो वर्स में एक निस्चित मौसम के दोरान होती है निमलखित में से किसका बीज प्रोटीन एवंबसा यानि कि तेल का प्रचूर स्रोत है बीज प्रोटीन इवर बसा का इन में से प्रचूर स्रोत इन में से किसमे होगा यह होगा अरंडी अरंडी मतलब यह एक ओयल होता है इसका बनता है तो धियान रखेगा अरंडी राश्ट पती को महाभयोग की परकिरिया से कौन अपदस्य कर सकता है राष्टपति को महाभयोग की परकिरिया के द्वारा उनको पद पर से कोन हटा सकता है तो यह अगा आपका संसद option number 1 तो देखिए संसद जो है महाभयोग परकिरिया द्वारा भारतिय राष्टपति को हटा सकती है भारतिय समिधान का नुच्छेद कौन सा कहता है कि संसद जो है महाभियोग द्वारा राष्टपती को हटा दें तो यह होगा आपका 61 समिधान का नुच्छेद 61 जो है राष्टपती को हटाया जा सकता है महाभियोग की परकिरिया से संसद द्वारा और जब समिधान के मतदाता सुची को आम तोर पर क्या कहा जाता है मतदाता सुची को आप क्या कहते हैं तो वोटर लिस्ट का नाम आपने सुना होगा वोटर्स लिस्ट यह होगा आपका वोटर लिस्ट हिंदी में मतदाता सुची बिल्कुल बेसिक सवार राजसभा का सभापती अपना त्याग पत्र किसको सम्भूधित करता है यानि कि राजसभा का सभापती जब यह रिजाइन देते हैं, यह अपना त्याग पत्र किनको देते हैं? राश्क पती को तो option A यहाँ पे सही जबाब होगा निम्लखीत में से कौन दक्षिन अफ्रिका के रंग भेद आंदोलन से संबंधित है रंग भेद आंदोलन से बात करती होगा आपका निलसन मंडिला ओप्शन बी पंडित बीर्जू महराज का संबंध किस निरतिस से है बिर्जु महाराज जी का नाम आपने सुना होगा ये पंडित बिर्जु महाराज जी जो है कथक से संबंदित है और पंडित बिर्जु महराज जी का नाम पूरा नाम यानि कि ब्रीज मोहननाथ मिस्रा जो कि बाद में पंडित बिर्जु महराज जी के नाम से जाना गया एक कमपनी जो एक से अधीक देशों में उत्पादन का स्वामित्व रखती है या नियंतरंद करती है ये क्या कहलाती है वैसा कमपनी जो एक देश से जादा देशों में अपनी कमपनी को मतलब उत्पादन करती है यहां उसको क्या कहेंगे बहुराष्ट के कमपनी कहेंगे, option C, कौन से सम्मू के सभी सब्द कमल के प्रयावाची है, यानि कि कमल के प्रयावाची वाले गुरुप को चुनना है, इन में से कौन है, कमल का प्रयावाची सब्द वाला, सरोज, पंकज, अर्विंद, option number C, यहाँ पे बिल्कुल सही जबा होगा, कमल का प्रयावाची, सरोज, पंकज, अर्विंद होगा, दाल का बहु बचन सब्द क्या है, देखें यह कुछ प्रस्न हिंदी का है, दाल का बहु बचन की बात करें, दालो का ना किजिएगा, दालो, धियान रखिएगा यह होता है, दाले, ठीक तो option number D, देशों के बीच विकास की तुलना करने है, तू उपयोगी मापक क्या है, तो यह होगा आपका परती वेक्ति आय, option number A, यहाँ पे सही जवाब है, देशों के विकास की तुलना करने के लिए, परती वेक्ति आय का मापन क्या जाता है, हरपा के किस अस्थल में, जलासाई के परमान मिल हैं, यह सभी के सभी जो है, हरपा के अस्थल है, इन में से जलासाई के परमान मिले हैं, धौला वीरा से, option number B, धौला वीरा जो है, यह कहा है, गुजरात राज्य के कक्छ जिला में इस्थित है, और धौला वीरा की खोज, 1967 से 68 में की गई थी, किसके द्वारा, जेपी जोस गवर्नर जनरल कौन है, आरवी आई के बर्तमान गवर्नर, यह होगा आपका सक्तिकांत दास, option number C, तो देखिए, एक प्रसन और पुछा जा सकता है, अच्छा बर्तमान गवर्नर जो की सक्तिकांत दास है, यह कौन से नमबर के गवर्नर है, 25 नमबर के, और आजादी के बा देखिए, यहाँ पर एक प्रसन है, आपके लिए, उससे पहले आपको बता दे कि बिहार प्रोहवेटेशन कॉनस्टेवल का पूरा पेपर, 37 फरवरी 2022 को जो हुआ था, इसको आप देखने के लिए, वहाँ पर आपको पूरा पेपर मिल जाएगा, full solution के साथ, तो देखिए देखिए, एक प्रसन है, आपके लिए, बिहार के सरी किसे कहा जाता है, इस प्रसन का सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है, और अंत में इस वीडियो को आप लोग सेर जादा से जादा करें,